हेलो दोस्तों, आज मैं हाजिर हूँ 10 मिनट वाली सीरीज़ के साथ। तो भाई आज 10 मिनट झटपट बनने वाली रेसिपी कौन सी है? जी हाँ, Masoor pulao. तो इसके लिए ना मैंने डेढ़ कप चावल और डेढ़ कप मसूर की दाल ले ली। दोस्तों ये झटपट रेसिपी है, खाने में बहुत टेस्टी है, बच्चों के tiffin के लिए तो भाई परफेक्ट है। अगर आपको भी खानी है तो आप ना खा सकते हो। तो बस इसे ना मैंने धोकर छोड़ दिया। अब कुकर में ही डायरेक्ट थोड़े खड़े मसाले, आप डालना नहीं चाहते तो तेज़पत्ता और जीरा ज़रूर डालें, हींग, तीन कटे प्याज और दो से चार हरी मिर्च ऐड की है। इसे थोड़ा सा भून लेते हैं। इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं मिलाया है। अब धनिया पाउडर, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डाल दें और साथ के साथ कुछ टमाटर। मैं चेरी टोमेटोज़ डाल रही हूँ तो इसलिए मैंने कम डाले हैं। अगर आप नॉर्मल टमाटर डालते हैं ना तो थोड़े ज़्यादा डालिए, तब इसका टेस्ट भाई बहुत चटपट सा आने वाला है। इसे थोड़ी देर भून ले। दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और आप 10 मिनट वाली सीरीज़ में और क्या देखना चाहते हैं, मैं कोशिश करूँगी वो रेसिपी झटपट बनाने की। तो देखिए टमाटर हमारे भून गए हैं। तो अब ना मैंने दाल और जो चावल भिगो के रखे थे वो डाल दिए। थोड़ा गरम मसाला, पुदीना, धनिया डाल के थोड़ी देर हम ना इसे मिक्स कर लेते हैं। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आपको थोड़ा स्पाइसी खाना है ना, तो मिर्च आप लाल मिर्च डाल सकते हैं या, या हरी मिर्च की संख्या बढ़ा सकते हैं। ये तो मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, ये tiffin रेसिपी है तो भाई उनके अनुसार ही मैं बना रही हूँ, ठीक है। तो दो मिनट चला लेते हैं, फिर वाटर डालते हैं। मैंने तीन कप लिया था चावल और दाल, तो बस इसमें साढ़े चार कप मैंने वाटर ऐड किया। अब कुकर की ढक्कन बंद करके मैं इसे दो सीटी आने तक इंतज़ार करूँगी। देखिए हाँ, ये थोड़ी ना गीली गीली बनती है तो आप ना टेंशन मत लीजिए। दाल की वाली है ना ये पुलाव, लेकिन ये खाने में सच में बहुत टेस्टी है। आप एक बार ट्राई करें और फिर मुझे बताएं। दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसे दही के साथ, अचार के साथ एंजॉय करें। धन्यवाद दोस्तों।